गर्मिया स्टार्ट हो चुकी है और गर्मियों में ठंड़ ठंड़ जूस पेने का बहुत ही मज़ा आता है तो मैं गई थी कल मार्केट और मार्केट में मुझे दिख गए तर्बूस तो मैं लेके आ गई और आज हम मनाएंगे तर्बूस का जूस वैसे तो किसी भी फ्रूट का जूस निकालने में बहुत ही मैनत लगती है फ्रूट को काटो उसको चीलो उसके सीड्स निकालो फिर उसको डालो जूसर में तब ही जाके आपको मिलता है फ्रेश जूस लेकिन आज मैं आपको जो ट्रिक बताने वाली हूँ उससे जो तर्बूज का जूसे वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा फटाफट से निकल जाएगा आपके बरतन भी इतने खराब नहीं होगे इसमें नहीं आपको कोई जूसर की जरूरत है नहीं उसे चिलना है नहीं उसके सिर्ष निकालने है बस उसे बड़े-बड़े टुकडो में कट कर लेना है तो ये देखिए तर्बूज को मैंने इस तरह बड़े-बड़े टुकडो में कट कर लिया है ये जो ट्रिक में आपको बता रहे हूँ उससे आपका टाइम बहुत बचने वाला है और आपको एकदम फ्रेश जूस फटाफट से मिल जाएगा अगर आपके गर कोई गेस्ट आ गए तो फटाफट से आप इस तरह जूस बना के उनको पिरा सकते हो तो चलिए तर्बूस को मैंने अच्छे से काट लिया है और अब ले लेंगे एक बड़तन और उसके उपर रख देंगे चलनी तो इस तरह की चलनी तो सब के गर में होती ही है तो क्या करना है चलनी लेनी है और इस तरह जो तर्बूस के एक पीस है उसे लेके इस तरह उसके उपर गिसना है तो आप देख सकते हो कि Easily इसका juice निकल रहा है जो seeds है वो side में निकल रहे हैं और जो pulp है उसका वो अच्छे से crush हो रहा है और नीचे हमें juice मिल रहा है तो इस तरह सारे pieces को हमें गिसना है और juice निकाल लेना है तो है ना बहुत ही बड़ी अट्रेक तो ये दिखिए आपको मैं दिखाती हूँ फटा-फट से खाली 2-3 मीट में मैंने सारा juice निकाल लिया है और इसके अंदर बिल्कुल भी seeds नहीं है जो seeds हैं वो सारे छलनी में रह गए हैं तो इस तरह आप juice बनाओगे तो आपका भी juice फटा-फट से बन जाएगा अब क्या करना है juice के अंदर आप कुछ डालना चाहो तो ठीक है अगर आपका जो तर्बू से वो मीठा है तो कुछ डालने की भी जरूरत नहीं है खाली एक लास लेंगे दो से तीन डाल देंगे ice cube और डाल देंगे यह juice हमने जो बनाया है वो तो यह देखिए watermelon juice एकदम ready है तो आपको आज के ट्रिक कैसी लगी प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर और सिस्क्राइब भी कर देना ओके बाई जेशी करशन